Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में अगर आपने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं second inter level combined competitive exam 2023 के लिए और आपको फॉर्म अप्लाई करने के बाद पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है, मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे करेक्शन, एडिट या मॉडिफाई करना है, संशोधन कैसे करना है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा, जिससे आप घर बैठे अपना फॉर्म को करेक्शन या एडिट कर पाएंगे बिना किसी सीआईसी सेंटर जाए या बिना किसी चॉइस सेंटर जाए। बहुत सारे कैंडिडेट ने मुझे कमेंट किया था कि सर हमारा जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है, तो किन किन कैंडिडेट को फॉर्म को करेक्शन करने की आवश्यकता है, किन किन कैंडिडेट को फॉर्म को करेक्शन करने की आवश्यकता नहीं है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको जो भी बताया जाएगा इसी स्टेप से आपका जो फॉर्म होता है वो आपका करेक्शन या संशोधन होगा, एडिट होगा। इसके अलावा दूसरा जो ऑप्शन होता है उसके द्वारा आप फॉर्म को करेक्शन या एडिट आप नहीं कर पाओगे, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच करें। फिर भी आपको किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे, उसका मैं अलग से वीडियो बना दूंगा या मैं रिप्लाई कर दूंगा, उसका जो भी सोल्यूशन होगा। सबसे पहले आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। फॉर्म को करेक्शन करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, इसका ऑफिशियल वेबसाइट का जो लॉगिन का जो पोर्टल होता है या पेज होता है, इसका लिंक आपको प्रोवाइड करा दिया गया है हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में। यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट डेट दिया गया है कि फॉर्म को अप्लाई करने का जो डेट है वो आपका सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस से नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो या एडिट कर सकते हो। एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन का एक लिंक देखने को मिल जाएगा, इस लिंक में आपको क्लिक कर देना है। Then आपका जो लॉगिन का जो पेज होता है इस प्रकार खुल के आ जाएगा। जो भी आपका रजिस्ट्रेशन का जो नंबर होता है वो फिल करेंगे, पासवर्ड यहाँ पे आपको फिल कर देना है, ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है एज it is आपको यहाँ पे फिल कर देना है। Then आपको लॉगिन में क्लिक कर देना है। पासवर्ड आपको मालूम नहीं है या रजिस्ट्रेशन नंबर मालूम नहीं है तो आप यहाँ पे फॉरगेट कर सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, पासवर्ड होता है वो फिल करेंगे। कैप्चा कोड आपको एज it is fill करना है, कोई भी आपको यहाँ पे कैप्चा कोड में मिस्टेक नहीं करना है। कैपिटल है तो कैपिटल का यूज़ करना है, स्मॉल है तो स्मॉल का यूज़ करके आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। जैसे इसका जो डैशबोर्ड होता है यहाँ पे आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली ऊपर की ओर स्क्रॉल कर लेना है। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट यहाँ पे पेमेंट नहीं किया है उन कैंडिडेट को क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे click here for edit detail में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म में पेमेंट कर चुके हैं, फाइनली सबमिट कर चुके हैं, उन कैंडिडेट के लिए भी मैं बताऊँगा बाद में। सबसे पहले यहाँ पे जो भी कैंडिडेट यहाँ पे पेमेंट नहीं किया है उन कैंडिडेट को क्या करना है, यहाँ पे click here for edit detail में यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे click here for edit detail में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो जानकारी होता है इस प्रकार का खुल के आ जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका रजिस्ट्रेशन जानकारी में अगर आपका मिस्टेक नहीं होए, बाकी अगर आपने यहाँ पे मिस्टेक कर दिया है तो आपको इस जानकारी को यहाँ पे एडिट कर लेना है। पर अगर आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन जानकारी मिस्टेक कर दिया है तो इसके लिए आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। जैसे कि आपका नाम हो गया, लिंग में आपने यहाँ पे चेंज कर दिया है, मेल फीमेल में चेंज कर दिया है, डोमिसाइल में अगर आपने यहाँ पे मिस्टेक कर दिया है, मोबाइल नंबर और आपने ईमेल में मिस्टेक कर दिया है, तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। न्यू फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी जानकारी आपको एडिट करना है अगर आप यहाँ पे कर सकते हैं, जैसे कि अगर आपने यहाँ पे पेमेंट नहीं किया, जैसे कि आपका डोमिसाइल का जानकारी मिस्टेक हो गया है, कैटेगरी का जानकारी मिस्टेक हो गया है, ऐसे ही अगर आपका एड्रेस में अगर आपका मिस्टेक हो गया है, तो इन जानकारी को आप यहाँ पे एडिट या करेक्शन कर पाएंगे। पर इसके अलावा अगर आपने यहाँ पे कोई भी जानकारी मिस्टेक कर दिया है रजिस्ट्रेशन में, तो इसके लिए न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। अब बहुत सारे कैंडिडेट का यहाँ पे फाइनली सबमिट कर चुके हैं, फाइनली पेमेंट कर चुके हैं, उन कैंडिडेट को क्या करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट अगर आप यहाँ पे फाइनली सबमिट कर चुके हैं, फाइनली अगर आपने यहाँ पे पेमेंट कर चुके हैं, तो आपको यहाँ पे कहीं भी एडिट या करेक्शन का जो विंडो होता है या लिंक होता है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। केवल ही केवल आप यहाँ पे प्रिंट पेमेंट स्लिप और आपको यहाँ पे प्रिंट एप्लीकेशन स्लिप दो ही आपको यहाँ पे बटन देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे लॉगआउट का एक बटन आपको देखने को मिलेगा। कहीं भी आपको करेक्शन या एडिट का जो बटन होता है वो आपको देखने को मन नहीं मिलेगा। और आने वाला जो डेट होता है उसमें भी आपका करेक्शन या एडिट से रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन आने वाली नहीं है। तो आपको यहाँ पे जो भी करना है, जो अप्लाई का जो डेट होता है इसी डेट में आपको फॉर्म को करेक्शन या एडिट करना है। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे किन किन कैंडिडेट को फॉर्म को करेक्शन करने की आवश्यकता है यहाँ पे मैं बता देता हूँ, फिर मैं आगे बताऊँगा कि आप फॉर्म को कैसे यहाँ पे करेक्शन करेंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो मैट्रिकुलेशन का जो मार्कशीट होता है, जैसे आपका टेंथ का जो मार्कशीट होता है, इसमें आपका जो भी जानकारी होता है, जैसे कि आपका नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, नेशनलिटी हो गया, इनमें अगर आपका जानकारी मिस्टेक है, जैसे आपका जो भी जानकारी होता है टेंथ में, जैसे नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, माताजी का पिताजी का नाम, इन जानकारी में अगर आपका मिस्टेक है तो आपको क्या करना है, बेझिझक न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। इससे आपका कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगा। जैसे कि जो भी जानकारी आपका मैट्रिकुलेशन में होता है वो जानकारी आपको चेक करना है, वो जानकारी अगर आपका मिस्टेक है तो आपको न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। न्यू फॉर्म आपको कैसे अप्लाई करना है, आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का एक लिंक आपको देखने को मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन में आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे तो आपका अप्लीकेंट का यहाँ पे नाम आपको फिल करना है, जो भी जानकारी होता है वो आपको सही सही फिल करना है और आपको चेंज कर क्या कर देना है, आपका जो मोबाइल नंबर होता है वो आपको चेंज कर देना है, मेल आईडी आपको चेंज कर देना है, फैमिली मेम्बर में किसी भी आ, मेंबर का मेल आईडी ले लेना है, मोबाइल नंबर ले लेना है और न्यू फॉर्म अप्लाई करना है। न्यू फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको फिर से पेमेंट करना होगा। पहले से आपने जो फीस पेमेंट किया है वो आपका रिफंड नहीं होगा, वो फीस आपका रिफंड नहीं होगा, न्यू फॉर्म अप्लाई करना होगा। इसके लिए आपको न्यू मतलब फिर से आपको क्या करना होगा, फीस पेमेंट करना होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे किन किन कैंडिडेट को फॉर्म को अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मतलब किन किन कैंडिडेट को यहाँ पे फॉर्म न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी जानकारी आपका होता है मैट्रिकुलेशन में टेंथ का जो जानकारी होता है वो आपका करेक्शन मतलब मिस्टेक नहीं हुआ है, तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई करना नहीं है। जैसे कि आपका नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, जो भी आपका टेंथ का जो जानकारी होता है वो आपका मिस्टेक नहीं है, तो आपको न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। क्योंकि पहले से आपने एक फॉर्म अप्लाई कर चुके हैं, फिर से आप एक फॉर्म अप्लाई कर देंगे तो आपका इसका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन होता है वो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। इसके बाद मैं आगे का जो स्टेप होता है वो भी मैं आपको बताऊँगा। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मैंने पहले ही डाउनलोड कर रखा है। जैसे इसको ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। क्या करना है आपको, यहाँ पे सेवन नंबर में आपको ये सेवन पेज होता है, यहाँ पे आपको आ जाना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, सेवन नंबर का जो पेज होता है यहाँ पे आएंगे तो आपको ऑनलाइन अप्लाई से रिलेटेड जो भी गाइडलाइन होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली इस पेज में आएंगे तो आपको यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे थर्ड नंबर में कि आप यहाँ पे सुधार या परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। जो भी जानकारी आप यहाँ पे जैसे अप्लाई कर देते हैं, फाइनल सबमिट कर देते हैं, तो कोई भी जानकारी को एडिट या करेक्शन नहीं कर पाएंगे और ना ही आने वाले जो डेट होता है उसमें आप यहाँ पे कोई भी जानकारी को एडिट या करेक्शन करने के लिए कोई विंडो ओपन किया जाएगा। अब यहाँ पे आपको फोर नंबर में मेंशन किया गया है कि नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम मैट्रिकुलेशन के मार्कशीट के अकॉर्डिंग यहाँ पे होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो भी जानकारी होता है, जैसे नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, मैट्रिकुलेशन के मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर आपका ये जानकारी मिस्टेक है तो आपको न्यू फॉर्म अप्लाई करेंगे तो कोई दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। इसके अलावा जैसे कि आपका जो पता होता है वो आपका मिस्टेक है, एड्रेस हो गया, पता वही होता है आपका पता अगर मिस्टेक है, फोटोग्राफ सिग्नेचर में आपका मिस्टेक है, तो इसके लिए आपको न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। क्वालिफिकेशन डिटेल में अगर आपका मिस्टेक है तो इसके लिए भी आपको न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। अगर आप फिर से फॉर्म अप्लाई कर देते हैं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको यहाँ पे सिक्स नंबर में आएंगे तो यहाँ पे आपको क्लियरली यहाँ पे मेंशन किया गया है कि एक अभ्यर्थी द्वारा मात्र एक ही ऑनलाइन आवेदन पत्र भरा जा सकता है। किसी अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक आवेदन पत्र एक ही पता या पता बदलकर अगर आप यहाँ पे भरते हैं तो अस्वीकृत कर दिया जाएगा आपका आवेदन पत्र को, यह रद्द कर दिया जाएगा। तो आपको इन बातों का ध्यान देना है। बहुत सारे कैंडिडेट क्या करते हैं, यहाँ पे पहला जो फॉर्म होता है वो आप फाइनली सबमिट कर देते हैं, उसके बाद उनको पता चलता है कि फॉर्म जो होता है मिस्टेक हो गया है, तो तुरंत से क्या करते हैं, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देते हैं, पता बदल देते हैं या पता उसी पता में क्या करते हैं, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देते हैं। तो आपको ऐसे नहीं करना है, नहीं तो आपका जो पहले का जो फॉर्म होता है वो भी आपका रद्द कर दिया जाएगा और बाद में आप जो फॉर्म अप्लाई करेंगे वो भी आपका रद्द कर दिया जाएगा इसके ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा। तो आपको ये गलती नहीं करना है। फिर से मैं आपको बता देता हूँ कि किन किन कैंडिडेट को न्यू फॉर्म अप्लाई करना है।
जिन भी कैंडिडेट का यहाँ पे नाम मिस्टेक हो गया है, मैट्रिकुलेशन मतलब सिंपल सा बात है, यहाँ पे मैट्रिकुलेशन का अगर आपका जानकारी अगर आपका मिस्टेक है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देना है, जिससे आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रद्द नहीं होगा, अस्वीकृत यहाँ पे नहीं होगा। तो इस प्रकार जानकारी है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। तो मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया है कि किन किन कैंडिडेट को न्यू फॉर्म अप्लाई करना है, किन किन कैंडिडेट को न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, इस प्रकार जानकारी है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसके ऑफिशियल वेबसाइट के द्वारा अगर करेक्शन का डेट अलग से दिया जाएगा तो उसका भी मैं वीडियो अलग से अपडेट दे दूंगा। उसमें बीच में भी आपको कैसे फॉर्म को करेक्शन या एडिट करना है वो मैं आपको बता दूंगा। आज के लिए बस इतना ही जानकारी। अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे।